Hello students, NCERT maths class tenth में आप सभी का स्वागत है। आज हम अध्याय पंद्रह यानी कि प्रायिकता शुरू कर रहे हैं और प्रायिकता शुरू करने से पहले हम लोग कुछ महत्वपूर्ण बातें यहाँ पे जानेंगे और ये महत्वपूर्ण बातें इसलिए हैं क्योंकि इन्हीं के आधार पर हम प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो कुछ शब्द होंगे जिनका हमें मीनिंग भी पता यहाँ पे चल जाएगा और जब हम सॉल्यूशन करेंगे तो आप इसे अच्छे से समझ पाएंगे। प्रायिकता यानी कि probabilaty, और इसके अंतर्गत एक महत्वपूर्ण टर्म आती है जिसका नाम है प्रतिदर्श समष्टि। तो आखिर ये प्रतिदर्श समष्टि कहलाती क्या है, इसे सैंपल स्पेस भी बोलते हैं। तो यादृच्छिक, यादृच्छिक का मतलब होता है बिना देखे या कोई भी, ठीक है, या बिना देखे या कोई भी प्रयोग के समस्त परिणामों के समुच्चय को प्रतिदर्श समष्टि कहते हैं। तो इसके लिए क्या है कि जैसे अब इसको हम उदाहरण से अच्छे से समझ पाएंगे। जैसे आपने कोई सिक्का उछाला, अब आप क्या करेंगे, प्रायिकता का मीनिंग पहले समझेंगे कि प्रायिकता क्या है। प्रायिकता का मतलब होता है संभावना। प्रायिकता का मतलब क्या होता है, संभावना। जैसे आज बारिश हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, तो हम केवल बता सकते हैं कि संभावना है, हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। जैसे धूप है, आज धूप निकल सकती है या नहीं भी निकल सकती है। तो इस तरीके से हम जो संभावना बनाते हैं उसे हम प्रायिकता कहते हैं। जैसे कोई सिक्का है, अब सिक्के को हम उछाल रहे हैं तो उसमें हेड भी आ सकता है और टेल भी आ सकता है, तो दोनों संभावनाएं हैं। तो प्रायिकता क्या है कि प्रायिकता संभावना कहलाती है। हम कोई भी घटना पर अपने अपनी राय व्यक्त करते हैं, हम उसकी प्रायिकता बताते हैं कि ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है। तो कोई भी घटना होती है या कोई भी प्रयोग करते हैं, चाहे आप सिक्के को उछालिए, चाहे पासे को फेंकिए, चाहे ताश के पत्ते हो जाएं, तो कोई भी हो, ये घटना के जो संपूर्ण परिणाम होते हैं, जैसे कि उदाहरण लीजिए, जैसे सिक्के का उदाहरण मैंने आपको बताया। अगर आप सिक्के को उछाल रहे हैं तो उसमें क्या-क्या आ सकता है, उसमें हेड भी आ सकता है, उसमें टेल भी आ सकता है। तो कुल परिणाम जो होंगे, समस्त परिणामों के समुच्चय को प्रतिदर्श समष्टि कहते हैं। जैसे हमने सिक्का उछाला तो सिक्के में क्या-क्या हो सकता है, प्रतिदर्श समष्टि सिक्के की क्या होगी, तो सिक्के की प्रतिदर्श समष्टि होगी, यहाँ पे हम उसको लिख सकते हैं इस तरीके के ब्रैकेट में हम लिखेंगे, ये ब्रैकेट हमने बनाया और इस ब्रैकेट में हम उस सिक्के में जो प्रतिदर्श समष्टि होगी, प्रतिदर्श समष्टि का सीधा सा मतलब है कि समस्त परिणाम कितने होंगे, सिक्के को उछालने पर या तो हेड आएगा या टेल आएगा। तो ये कुल परिणामों की जो कुल परिणाम होंगे वो प्रतिदर्श समष्टि कहलाता है।
तो ध्यान रखिए, कोई भी प्रयोग करिए आप, उसमें जो कुल परिणाम होंगे उसे हम प्रतिदर्श समष्टि कहेंगे। जैसे सिक्के को उछालने पर या तो हेड आएगा या टेल आएगा, एक सिक्के को उछालने पर। अगर हम बात करें कि जैसे हमने सांप सीढ़ी खेली होगी तो उसमें क्या होता है, एक छकड़ी होती है, तो उसमें एक से लेकर छः तक के अंक होते हैं। आपने देखा होगा एक से लेकर कहाँ तक के, छः तक के अंक होते हैं। कुछ इस तरीके से वो होती है, ये देखिए। तो यहाँ पे एक होता है, यहाँ पे दो डॉट बने होते हैं, इस टाइप से कहीं भी ऐसे तीन बने होते हैं, इस तरफ चार बना देते हैं, इस तरफ पाँच और ये छः हो जाए, तो ऐसे वो होती है। कहने का मतलब है कि जैसे अगर हम उस इस पासे को यदि फेंकते हैं, एक पासे को, तो इसकी प्रतिदर्श समष्टि क्या होगी। प्रतिदर्श समष्टि का मीनिंग अब आप समझ चुके हैं, समस्त परिणाम। तो इसमें क्या-क्या आ सकता है इसको फेंकने पर, तो एक भी आ सकता है, दो भी आ सकता है, तीन भी आ सकता है, चार भी आ सकता है, पाँच भी आ सकता है और छः, लेकिन सात नहीं आ सकता। क्यों नहीं आ सकता सात? क्योंकि सात तो इसमें है ही नहीं, इस पासे में सात अंक है ही नहीं, आठ भी नहीं है, नौ भी नहीं है, एक दो तीन चार पाँच छः के बीच में कोई भी अंक आ सकता है। तो प्रतिदर्श समष्टि क्या हो सकती है कि उस घटना या उस प्रयोग में संभव मान कौन-कौन से हो सकते हैं, संभव जो परिणाम हैं वो कौन-कौन से हो सकते हैं। तो इस तरीके से हम प्रतिदर्श समष्टि को समझ सकते हैं। तो ये हो गया हमारा प्रतिदर्श समष्टि। और यादृच्छिक का मतलब होता है बिना देखे कोई भी चीज़, या यादृच्छिक का मतलब आप ये समझिए कि कोई, कोई भी, अब इसमें कोई भी हो सकता है, आप इसे बिना देखे, यदि जैसे आपसे कहा गया कि यादृच्छिक गेंद निकाली जाती है, कोई भी एक गेंद निकाली जाती है, इसका मीनिंग ये होगा, कहीं भी कोई क्वेश्चन में लिखा होगा तो इस तरीके से। तो ये हो गया हमारा प्रतिदर्श समष्टि। अब याद रखिए कि प्रतिदर्श समष्टि को हम एस से निरूपित करते हैं, एस से दर्शाते हैं। तो जैसे कोई भी पासे हैं, कोई भी सिक्का है, तो इस तरीके से हम उसको, जैसे किसी ने कहा कि किसी बॉलर ने 24 गेंदें डाली जिस पर से छः, छः गेंदों पर चार छक्के लगे या छः गेंदों पर छः ही छक्के लगे। तो आप ये बताइए, जैसे छः गेंदों पर छक्के लगे, टोटल कितनी गेंदें डाली? 24। तो प्रतिदर्श समष्टि पता है कितनी होगी? 24 होगी। और कुल परिणामों की संख्या भी कितनी होगी? 24 ही होगी।
लेकिन छक्के कितने पर घले? छह गेंदों पर। तो वो होगी अनुकूल परिणामों की संख्या की, जो अब क्वेश्चन के अनुसार मैं बताऊंगा कि कैसे वो अनुकूल हो जाते हैं और कैसे कुल होते हैं, ठीक है। अभी इतना समझिए कि प्रतिदर्श समष्टि क्या होता है कि कोई भी परिणाम हो, कोई भी घटना हो, तो उसमें संभव परिणाम जो हैं वो कौन-कौन से हो सकते हैं। जैसे सिक्के को उछाला तो हेड या टेल दोनों आ सकते हैं, तो उसकी प्रतिदर्श समष्टि होगी। एक सिक्के को उछालने पर उसकी प्रतिदर्श समष्टि होगी हेड, या तो हेड आ सकता है या टेल आ सकता है। एक पासे को, यदि एक पासे को हम लोग उछालेंगे या फेंकेंगे तो एक पासे को फेंकने पर उसमें भी प्रतिदर्श समष्टि क्या होगी, उसमें एक से लेकर छः तक के अंकों के कुल परिणाम हो सकते हैं। एक भी आ सकता है, दो भी आ सकता है, तीन भी आ सकता है और आखिरी वाला अंक छः भी आ सकता है। इस तरीके से हम कह सकते हैं कि प्रतिदर्श समष्टि ये होगी। अब इसके बाद हम बात करेंगे कुल परिणामों की संख्या। इसके बाद हम बात करने वाले हैं अनुकूल परिणामों की संख्या। तो कुल परिणामों की संख्या क्या है? कुल परिणामों की संख्या वो संख्या होती है जिसमें हम उन परिणामों को गिनते हैं। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि सिक्के को फेंकना है, तो सिक्के को फेंकना है, एक सिक्के को फेंकने पर उसके चित्त आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए या पट्ट आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए, यानी हेड और टेल। तो थोड़ा समझिए, जैसे सिक्के को फेंकना है तो आपको ये बताना है कि प्रतिदर्श समष्टि उसकी कितनी होगी, प्रतिदर्श समष्टि कितनी होगी। तो प्रतिदर्श समष्टि क्या कहलाता है कि वो क्या-क्या उसमें आ सकता है। तो प्रतिदर्श समष्टि में आपको ये ब्रैकेट बना लेना है और उसमें क्या हो सकता है, प्रतिदर्श समष्टि में कुल परिणाम होंगे। जैसे कि सिक्के को फेंका है तो या तो हेड आ सकता है या टेल आ सकता है, तो यही हो जाएंगे कुल परिणाम। कितने हो जाएंगे? दो। तो जो हम पढ़ रहे हैं कि कुल परिणामों की संख्या, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि कुल परिणामों की संख्या कितनी हो जाएगी। कुल परिणामों की संख्या इनको गिन लेना है ब्रैकेट के भीतर जो भी लिखा है। कुल परिणामों की संख्या एक और एक दो, तो कुल परिणामों की संख्या होगी दो। इस तरीके से हमें लिखना होता है। तो कुल परिणामों की संख्या को हम एन एस से दर्शाते हैं और कुल परिणामों की संख्या कितनी हो जाती है, दो होती है। तो ये प्रायिकता का मुख्य सूत्र होता है। ये हम लोग जब क्वेश्चन करेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आने लगेगा कि कैसी बात हो रही है, लेकिन ये थोड़ा जानना जरूरी है अपन को। इसके बाद हम बात करेंगे अनुकूल परिणामों की संख्या। अनुकूल परिणाम जो होते हैं वो प्रश्न से संबंधित होते हैं। जैसे अब प्रश्न में पूछा गया होता कि कोई भी, जैसे आपसे पूछा होगा कि हेड आने की प्रायिकता क्या होगी, तो हेड आने की प्रायिकता तो अनुकूल परिणाम, अनुकूल यानी कि हेड अनुकूल परिणाम एक होगा। कितना होगा? एक। क्योंकि हमने देखा है कि हमें क्वेश्चन में केवल ये पूछा गया है कि हेड आने की प्रायिकता, तो हेड ये हमारा अनुकूल हो जाएगा, क्योंकि जो अनुकूल होता है वो प्रश्न से संबंधित होता है। प्रश्न में पूछा गया है कि हेड आने की, तो अनुकूल ये एक परिणाम होगा।
इसी तरीके से अगर हम कुल परिणामों की बात करें और अनुकूल की, तो जैसे हमसे पूछा गया है कि एक पासे को फेंकने पर उसकी प्रतिदर्श समष्टि क्या होगी। एक पासे को फेंकने पर, तो एक पासे को फेंकने पर उसकी प्रतिदर्श समष्टि होगी एक से लेकर छः तक के अंक, एक दो तीन चार पाँच छः। तो अब यदि आपसे पूछा जाए कुल परिणामों की संख्या, तो वो हो जाएगी छः, क्योंकि छः अंक हैं यहाँ पर, तो छः हो जाएंगे। परिणाम कितने हो सकते हैं? छः हो सकते हैं। अनुकूल हमारा क्वेश्चन से रिलेटेड होगा, तो हम लोग जब क्वेश्चन करेंगे तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो ये कुछ बातें थी प्रतिदर्श समष्टि, कुल परिणामों की संख्या और अनुकूल परिणामों की संख्या। इसके साथ साथ एक और बात समझ लीजिए, प्रायिकता जो होती है उसमें किसी घटना के घटित होने की प्रायिकता और ना घटित होने की प्रायिकता सदैव एक होती है। तो ये आपको याद रखना कि कोई घटना घट रही है और नहीं घट रही है, दोनों को यदि जोड़ दिया जाए तो उसकी प्रायिकता कितनी होगी? एक होगी। और एक बात और आपको याद रखना है कि प्रायिकता के जो आंसर आएंगे वो जीरो और एक के बीच में ही रहेंगे। प्रायिकता के जो उत्तर आएंगे वो जीरो एक के बीच रहेंगे, जैसे कि तीन बटे दो, एक बटे दो, इस तरीके से आएगा। जीरो और एक के बीच में ही रहेगा आंसर। कभी भी प्रायिकता दो नहीं हो सकती, कभी भी प्रायिकता माइनस में नहीं हो सकती, ये आपको याद रखना है। प्रायिकता कभी भी ऋणात्मक नहीं होगी, प्रायिकता कभी भी दो एक से ज़्यादा नहीं होगी, दो तीन चार पाँच ऐसे नहीं होगी। तो ये प्रायिकता से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण बिंदु थे। तो ये हो गया intro video. इसके बाद हम लोग पंद्रह दशमलव एक स्टार्ट करेंगे। Thank you.